नसरुल्लाह के प्यार में पागल हुई अंजू जो पाकिस्तान पहुंच गई थी और पाकिस्तान के पहुंचने के बाद उसको जब हरी झंडी मिली तो उस हरी झंडी के बाद अंजू ने क्या बोला, अंजू कहां की रहने वाली है, अंजू का बचपन कहां बीता, अंजू ने अब तक क्या-क्या किया और कौन है ये अंजू। इस वीडियो में हम बात करेंगे अंजू कि आखिरकार अंजू को प्यार पाकिस्तानी लड़के से क्यों हुआ। क्या ये अंदाजा लगाया जाए कि जब पाकिस्तानी लड़की को हिंदुस्तान के रहने वाले लड़के के साथ प्यार हो सकता है तो क्या हिंदुस्तान में रहने वाली लड़की का प्यार पाकिस्तान में परवान चढ़ सकता है? और चढ़ता भी है तो लोग तुलना करने लगे seema haider से, यानी कि वो seema haider जो पाकिस्तान से आई है उसकी तुलना अंजू से होने लगी। नमस्कार, मेरा नाम है Durgesh Mishra, हाजिर हूं एक बार फिर से NAYE MUDDE के साथ में। मुद्दा ये नहीं है कि अंजू को प्यार पाकिस्तानी लड़के से ही क्यों हुआ, मुद्दा ये है कि अंजू को अगर प्यार हुआ तो किस कारण से हुआ, सीमा को अगर प्यार हुआ तो किस कारण से हुआ। इन सारी चीजों का जिक्र इस वीडियो में ही होने वाला है। seema haider की कहानी तो सबको पता है। अब जब सोशल मीडिया में अंजू की कहानी का जिक्र होने लगा, अंजू की वीडियो का जिक्र होने लगा जिसको प्यार नसरुल्लाह यानी कि पाकिस्तान में बैठे लड़के से हुआ, तो चर्चाएं गर्म हो गईं। चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया इस वजह से क्योंकि लोग क्रिया और प्रतिक्रिया करने लगे seema haider को जोड़ करके। लेकिन कहानी seema haider की अलग है और अंजू की कहानी अलग है। अब अलग है या अलग हो गई है, इन दोनों बातों में फर्क है। अब अलग हो गई है क्योंकि अंजू जो पाकिस्तान गई थी वो 20 अगस्त को वापस आने वाली है rajasthan में। अच्छा, एक बात तो ये भी है कि सबको ये पता है कि वो rajasthan में रहती हैं, लेकिन इनका मूल स्थान क्या है, ये कहां रहती थी अंजू, इसको भी जान लीजिए। दरअसल अंजू उत्तर प्रदेश के उरई के माधवगढ़ तहसील के पास एक बिल्लौर गांव में रहती थी। उसका बचपन इसी गांव में बीता था। ये अपने मामा के यहाँ कक्षा 6 तक पढ़ाई की और जिसके बाद में ये rajasthan में शिफ्ट हो गई। हालांकि जब rajasthan में शिफ्ट हुई तो अंजू के पिता और अंजू ने ईसाई धर्म अपनाया, जिस कारण से ये अपने ननिहाल यानी कि मामा और नाना के यहाँ से ताल्लुकात छूट गया। अंजू के मामा भी rajasthan में रहते हैं, पापा भी रहते हैं और अंजू भी वर्तमान में रह रही थी। लेकिन इसी वक्त जब जो इसका पति है अरविंद, ये भी अपने काम में बिजी हो गया और जब मौका लगा अंजू को तो इसको प्यार सोशल मीडिया यानी कि फेसबुक के माध्यम से नसरुल्लाह से हुआ और नसरुल्लाह से इतना प्रेम हो गया कि वीजा तक बन गया।
वो भी अरविंद ने खुद बताया है कि वीजा इसलिए बनवाया गया था कि पढ़ाई के लिए इसको, यानी कि पढ़ाई के बाद नौकरी के लिए विदेश जाना है, तो इस वजह से वीजा बनवाया गया। लेकिन क्या पता था अरविंद को कि क्या ये अंजू नौकरी के वीजे को प्रेम में बदल करके वो अपने इस परवान को चढ़ेगी। लेकिन इतना सब होने के बाद भी अब कहानी ये आकर अटक गई है कि अंजू भारत वापस आ रही है। अंजू के भारत वापस आने से पहले उसने एक वीडियो बनाकर पोस्ट किया है, उसमें बोला है कि हमारे परिवार को परेशान ना किया जाए, हम 20 अगस्त तक वापस आ रहे हैं।
को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि मैं यहाँ पे लीगल तरीके से आई हूँ और मैं अपनी प्लानिंग से आई हूँ। ये कोई दो दिन की बात नहीं है कि मैं अचानक से आ गई हूँ और मैं यहाँ पे सेफ़ हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे मैं आई थी और वैसे मेरा जाने का प्रोसेस है और मैं वापस भी आ रही हूँ। मैं अभी बस दो तीन दिन में मैं पहुँच जाऊँगी वहाँ पे आराम से। और मेरी सबसे रिक्वेस्ट यही है सारे मीडिया वालों से सबसे कि प्लीज़ आप मेरे रिश्तेदारों को और बच्चों को परेशान ना करें, बस ये रिक्वेस्ट है, उनको परेशान ना करें प्लीज़। जो कुछ बात करनी है मुझसे बात करें, मुझे कांटेक्ट कीजिए, मैं लाइन पे हूँ हर टाइम।
हालांकि उधर नसरुल्लाह ने इस प्यार को ठुकरा दिया है। ठुकराने के बाद बोला है कि हम शादी नहीं करेंगे और अंजू अब भारत वापस आ रही है। तो कहानी का जो सार है, बताने का मतलब यह था कि अंजू कहां के रहने वाली है, अंजू को किस कारणवश प्यार हुआ, ये भी लाइन भी समझ लीजिए। अंजू को कारण तभी मिला, और सीमा की हम बात करें तो मौका तभी मिला जब उनके पति ने और उनके परिवार ने उनको समय देना कम शुरू कर दिया। यानी कि नसरुल्लाह जो अंजू का प्रेमी है, यानी कि उसको प्रेम तब हुआ जब उसका पति, यानी कि अंजू का पति अरविंद समय कम दिया, यानी कि उसको मौका मिला और वो बिजी हो गई नसरुल्लाह के साथ में। उधर seema haider के पति ने समय कम दिया, वो सऊदी में नौकरी करने लगा और उसको प्यार हो गया सचिन से। पबजी के माध्यम से हुआ, खेल के माध्यम से हुआ, पबजी खेल में लोगों से बातचीत होना शुरू हुआ और प्यार हो गया। तो कहानी का अगर हम सार निकालें, पूरी बातों का जिक्र निकालें, तो सिर्फ इतना ही है कि जब प्यार परवान चढ़ता है तो शायद वो परविश, परविशें भूल जाता है जो बुनियादी ढांचे को लेकर शायद माँ-बाप उसको एक-एक बूंद से सींचते हैं और एक-एक कड़ी को बुनते हैं। इन सारी बातों को दरकिनार कर दिया जाता है जब लड़की को प्रेम किसी अपने देश से रहने वाले या अब आज की दुनिया में जब सोशल मीडिया बढ़ गया, मीडिया बढ़ गया, तो अब विदेशों में रहने वाले लोगों से भी प्रेम होने लगा है। ये भारत के लिए नहीं बल्कि पूरे विश्व के लिए एक नई बात है। इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा आप comment बॉक्स में लिखकर अपनी राय जरूर दें। हमारे फेसबुक, हमारे ट्विटर और इंस्टाग्राम को भी फॉलो करें।